Hello everyone, Welcome to IT Study दोस्तो आज की इस वीडियो को टॉपिक है कोरोना वारस से सम्मंदित Important Apps आप सभी को पता होगा कोरोना वारस के कारण इस लॉगडाउन में केंद्र और राजसरकार के द्वारा कई सारे एप लॉँच किये गए हैं तो इन में से सभी Important Apps को इस वीडियो के अंदर हम लोग Question Answer के रूप में डिसकस करेंगे जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वीडियो में हम लोग 25 Question डिसकस करेंगे तो आप सभी को हर एक Question को पहले खुद से Attempt करना है ताकि यह सभी आपको इसी वीडियो में याद हो जाएं क्योंकि आने वाले दिनों में आपके जो भी एक्जाम होंगे आपको इस टॉपिक से एक Question देखने को मिल सकता है तो चलिए सुरू करते हैं आपके स्क्रीन पर पहला Question है COVID-19 महावारी के दोरान किस राजे ने Corona Watch App लॉंच किया है तो आपको तीन सेकंड मिलते हैं अपना राइट आंसर आप सोच सकते हैं इसका सही उत्तर होगा Option D, करनाटक तो करनाटक राजे ने लोगों को नज़दी की अस्पताल के बारे में जानकारी देने तता कुरेंटाइन किये लोगों की निगरानी के लिए कुरोना वाच एप लौँज किया है तो इसका उत्तर होगा Option D कुरोना वारिष के कारण किस राजे सरकार ने आप्था मित्र नामक मुबाईल आप लौँज किया है इसका सही उत्तर होगा Option D, करनाटक तो करनाटक राज सरकार ने ही आप्था मित्र मोबाईल अप लॉंच किया है अभी इससे पहले मैंने आपको बताया करोना वाज इसको भी करनाटक राज ने ही लॉंच किया है लेकिन यहाँ पर जो आप्था मित्र मोबाईल अप है यह especially coronavirus के बारे में लोगों को जानकारी देने के लिए तथा coronavirus संक्रमित लोगों की पहचान करने के लिए आप्था मित्र mobile app लाँच किया गया है तो इसी तरह से coronavirus के संबन्द में हर एक राजमी कम से कम एक या फिर दो mobile app आपको देखने को मिलेगी तो आप सभी वीडियो को ध्यान से देखते रहें और हर एक question को पहले खुद से try जरूर करें चलिए next question आपकी screen पर है किस राजे सरकार ने जन सहायक help me app लाँच किया है तो इसका उत्तर होगा option A हर्याना हर्याना राजे सरकार ने इस lockdown के दोरान लोगों को जरूरी वस्तुओं और सिवाव की आपूर्ती के लिए help me app लाँच किया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हर्याना राजे की जो especially कुरोना वारे से सम्मादित आप है इसका नाम है हर्याना सहायक तो इस तरह के कई सारे app हैं जिनके नाम में ही उन states के नाम है तो उन्हें आप आसानी से याद रख पाएंगे चलिए अगला question है भारत सरकार ने COVID-19 से निपटने के लिए आरोग की सेतु एप लाँच किया है यह निम्न में से किन रूपों में सहायक है तो इसका सही उत्तर होगा option D उपरोग तो सभी self-assessment test, GPS tracking और social distancing आप सभी जानते हैं आरोग की सेतु एप के माद्धिन से कोई विखती खुद का self-assessment test कर सकता है health संबनित कुछ basic से question के answer देके जिससे यह पता चल जाएगा कि किसी भी विखती में कुरोणा जैसे election है या नहीं क्योंकि ऐसे ही लोगों में COVID-19 विमारी होने के ज़्यादा तर chances हैं तो दूसरों को बचाने के लिए इनकी GPS tracking की जाती है ताकि बाकी लोग social distancing को follow कर सकें और इस तरह से coronavirus को फैलने से रोका जा सके तो इसका सही उत्तर होगा option D यहाँ पर आप देख सकते हैं आरोगी सेतु एप को लाँच किया है electronic की और सूचना प्रद्योकी मत्राले ने और इस समय आरोगी सेतु एप ये 11 भासाओं में उपलब्ध है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत सरकार ने coronavirus को लेकर एक और important एप लॉंच किया है इसका नाम है COVID-19 Feedback तो जैसा कि इसका नाम है COVID-19 Feedback जो लोग coronavirus को लेकर quarantine किये गए हैं या फिर coronavirus के कारण hospital में हैं वो खुद को किस तरह से recover करते हैं वो इस आप के मादधम से अपना feedback दे सकते हैं ताकि दूसरों को भी उसका फायदा मिल सके चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब इसके बाद यहाँ पर आपके लिए पांचवा question है COVID-19 से निपटने के लिए पंजाब सरकार ने कोवा पंजाब एप लाँच किया है इसमें A का पूर्ण रोप किया है तो यहाँ पर COVA यानि कि कोवा का फुल फार्म होगा Corona Virus Alert तो इसका सही उत्तर होगा option B यानि कि A का फुल फार्म होगा Alert किस राजे ने कोवा से निपटने के लिए COVID Locator एप लाँच किया है इसका अंसर होगा option B गोवा तो गोवा राजे ने GPS के माद्धिम से Corona संक्रमिट लोगों को ट्रेक करने के लिए COVID Locator एप लाँच किया है इसके लवा यहाँ पर आप देख सकते हैं गोवा राजे का एक और मुबाईल एप है इसका नाम है Test Yourself Goa तो दोस्तो अभी तक हम लोगों ने जिन एप्स के बारे में डिस्कस किया है उनको यहाँ पर हम एक बार रिवाइस करते हैं इसके बाद हम बाकी questions को लगाएंगे तो सबसे पहले Corona Watch और आप्था मित्र मोबाईल एप इन दोनों को लाँच किया है करनाटक राजने इसके बाद है जन सहायक Help Me एप इसको लाँच किया हरियाना राजने आरोग इसेतू और COVID-19 Feedback इन दोनों एप्स को भारत सरकाने लाँच किया है इसके बाद है कोवा पंजाब कोवा पंजाब इसे पंजाब सरकाने लाँच किया है और लाश्ट में है COVID-19 Locator इसको लाँच किया है गोवा राजने तो इस तरह से हम इनको रिवाइज करते चलेंगे ताकि ये सभी आपको इसी वीडियो में याद हो जाए प्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो इसे अभी लाइक करें और अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो वाइटी स्टेडी को अभी सब्सक्राइब करें और उसके बाद डेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी सभी वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स कोश्यान आपके लिए है किस आयाटी संस्थान ने होम कोरेंटाइन लोगों की निगरानी के लिए कोरेंटाइन एप लॉंच किया है तो इसका सही उत्तर होगा option C IIT Bombay IIT Bombay ने होम कोरेंटाइन किये लोगों की निगरानी के लिए कोरेंटाइन एप लॉंच किया है तो ध्यान रखेगा very important है कोरेंटाइन एप लॉंच किया है IIT Bombay ने अब यहीं पर आपको बता दू IIIT दिल्ली यानि कि इंद्रप्रस्थ Institute of Information Technology इसने भी एक बहुत ही important एप डवलप किया है इसका नाम है वास करो वास करो एप इसको लॉंच किया है IIIT दिल्ली ने चलिए अगला कोश्चन है COVID-19 से निपटने के लिए अरुनाचल प्रदेश की सरकार ने कौन सा मोबाईल अप लॉंच किया है इसका सहीवत तर होगा Option C COVID-Care तो अरुनाचल प्रदेश की सरकार ने कुरोना वारिस से निपटने के लिए COVID-Care अप लॉंच किया है इसका जो पडूसी राज है नागालंड इसने लॉंच किया है N COVID-19 और मिजोरम ने लॉंच किया है M COVID-19 तो इन्हें भी आप याद रखेगा चलिए अब आगे बढ़ते हैं किस राजे सरकार ने जरूरी वस्तियों की आपूर्ती के लिए COVID-19 E-Vazar एप लॉंच किया है इसका सहीवत तर होगा Option D राजस्थान तो राजस्थान की सरकार ने जरूरी वस्तियों की आपूर्ती के लिए COVID-19 E-Vazar एप लॉंच किया है अब इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं राजस्थान सरकार द्वारा दो और एप को लॉंच किया गया है इन्हें भी आपको याद रखना है तो इसमें से पहली एप है I.U. I.U. एप पर लोग डॉक्टर से सीधे परामार्ष ले सकते हैं और उन दवाओं को ओर्डर कर सकते हैं और दूसरी एप है सेहत साथी एप यह मेडिकल एस्टोर्स के लिए है यहाँ पर लोग ऑन लाइन कोई भी दवा खरीच सकते हैं तो इन दोनों एप्स को भी आप याद रखेगा I.U. एप और सेहत साथी एप इन दोनों को एक साथी लॉंच किया गया था Next question है Corona virus के कारण किस राजी की पुलिश ने इस एप को लॉंच किया है इसका नाम है राज कोविड इन्फो तो इसे भी आप याद रखेगा अब इनको हम रिवाइज करते हैं सबसे पहले quarantine एप इसको लॉंच किया है IIT Bombay ने वास करो एप इसको लॉंच किया है ट्रिपल आईटी दिल्ले ने COVID care COVID care इसको लॉंच किया है अरवनाचल प्रदेश की सरकार ने COVID-19 e-wazar COVID-19 e-wazar इसको लॉंच किया है राजस्थान की सरकार ने आईउ और सिहत साथी एप इन दोनों को भी राजस्थान सरकार ने एक साथी लॉंच किया है और इसके बाद यहाँ पर लाश्ट में है राज कॉप सेट जैन एप इसको लॉंच किया है राजस्थान पुलिश ने तो इन्हें आप याद रखेगा चलिए अगला कॉस्चन है कुरोना से निपटने के लिए भारती सर्वेक्षण विभाग यानि कि सर्वे ओफ इंडिया ने किस मोबाईल एप को लॉंच किया है इसका उत्तर होगा आप्षण सी यानि कि सहयोग अप तो भारती सर्वेक्षण विभाग ने कोविड-19 पेंडिमिक की जियो टैगिंग जानकाली देने के लिए सहयोग एप को लॉंच किया है चलिए नेक्स कोश्चन है किस राजी की सरकार ने कोरोना संकमित लोगों को ट्रेक करने के लिए महाकवच नाम का मोबाईल एप लॉंच किया है तो जैसा कि इसका नाम है महाकवच इसको लॉंच किया है महाराष्ण ने सही उत्तर होगा आप्षण सी महाराष्ण का जो पूने मुंसिपल कॉर्पोरेशन है उसने भी एक मोबाईल एप लॉंच किया है इसका नाम है सही अम एप सही अम एप इसको लॉंच किया है पूने मुंसिपल कॉर्पोरेशन ने तो इसे भी आप याद रखेगा कोविड-19 से निपटने के लिए तेलंगाना राज़ी सरकार ने कौन सा एप लॉंच किया है तो इसका सही उत्तर होगा आप्षण D T.COVID-19 यानि कि तेलंगाना COVID-19 इस एप को लॉंच किया है तेलंगाना राज़ी सरकार ने और यहाँ पर आप देख सकते हैं तेलंगाना पुलीश ने भी एक एप लॉंच किया है इसका नाम है तेलंगाना COVID-19 ट्रेकर कोरोना से निपटने के लिए तमिल नाड़ू राज़ी ने कौन सा एप लॉंच किया है इसका उत्तर होगा आप्षण D COVID-19 केयर तो कोरोना से निपटने के लिए तमिल नाड़ू राज़ी ने COVID-19 केयर एप लॉंच किया है इसके अलावा तमिल नाड़ू राज़ी ने कॉरेंटाइन लोगों की निगरानी के लिए COVID-19 कॉरेंटाइन मॉनिटर इस एप को भी लॉंच किया है चलिए अगला कोश्यन है कोरोना महमारी के दोरान किंदरी औद्योगिक शुरक्षा बल यानि की CISF इसने कौन सा एप लॉंच किया है इसका सही उतर होगा ओप्शन A यानि की E कार्याल है तो कोरोना महमारी के दोरान किंदरी ओद्धियों की शुरक्षा बलने यी कारियाले एप लॉंच किया है तो यी कारियाले एप की मदद से फाइलों को एक आफिस से दूसरे आफिस में आनलाइन ट्रांसफर किया जाएगा इससे पहले इससे आफलाइन किया जाता था लेकिन उसमें कुरोना वायरिस फैलने के ज़्यादा तर चांसिस हैं तो ये कार्याले के मदद से समय की बचत होगी और कुरोना वायरिस को फैलने से रोका जा सकेगा तो इसको लॉंच किया है CISF ने तो अब हम इनको रिवाइस करेंगे सबसे पहले है सहयोग एप इसको लॉंच किया है भारती सरविक्छन विभाग ने महाराश के पूड़े नगर निगम ने नेक्स है TCOVID-19 TCOVID-19 इसको लॉंच किया है तेलंगाना ने अगली एप है COVID-19 Care इसे लॉंच किया है तमिल लाडू ने और इसके बाद यहाँ पर लाश्ट में है इकारियाले एप इसको लॉंच किया है CISF ने चलिए अगला कोश्चन है COVID-19 महामारी के दोरान किस राजे सरकार ने COVID-19 फर्मा एप लॉंच किया है COVID-19 फर्मा एप इसे लॉंच किया है आंधर प्रदिस की सरकार ने तो सही उत्तर होगा options ही देखे COVID-19 फर्मा एप ये medical stores के लिए है जो लोग करोना वारस की समय में medical stores से जाकर सर्दी या फिर बुखार से सम्मंदित दवाए लेंगे उनको register किया जाएगा क्योंकि इनमे COVID-19 विमारी हो सकती है तो ऐसे पैसेंट्स को ट्रेक करने के लिए आंधर प्रदिस की सरकार ने लॉंच किया है COVID-19 फर्मा एप और यहाँ पर आप देख सकते हैं आंधर प्रदिस सरकार ने जो कुरोना वारस से सम्मंदित एप लॉंच की है इसका नाम है COVID-19 आंधर प्रदिस नेक्स कोश्चन है COVID-19 महामारी के दोरान आयूस मंत्राले ने कौन सा मोबाईल एप लॉंच किया है इसका सही उत्तर होगा ओप्सन D यानि की आयूस संजीवनी एप तो आयूस मंत्राले ने आयूस संजीवनी एप लॉंच किया है इस एप के माद्धम से कुरोना वारस के इस दोर में लोगों को इम्यून सिस्टम बढ़ाने जैसे उपाय सुझाय जाएंगे तो ध्यान रखेगा आयूस संजीवनी एप लॉंच किया है आयूस मंत्राले ने और यहाँ पर आप्सन ए में लिखा आयूस कवच एप इसको लॉंच किया है उत्तर प्रदेश की सरकार इसका उत्तर होगा ओप्सन D, 36 गड़ तो 36 गड़ राजी सरकार ने कोरोना संक्रमित लोगों को ट्रैक करने के लिए रक्षा सर्म नाम का मोबाईल एप लॉंच किया है इसके अलबा 36 गड़ सरकार ने दो और एप लॉंच किया है एक का नाम है कवच एप इसके मादिन से कोरोना वारस के बारे में सही जानकारी और इससे बचाओ के उपाय बताए जाएंगे और दूसरा है जो कि इपास जारी करने के लिए है इसका नाम है 36 गड़ COVID-19 इपास चले अब आगे बढ़ते हैं किस राज्य ने लोगों को इपास जारी करने के लिए प्रग्याम एप किया है तो इसका उत्तर होगा ओप्शन ए जारखंड जारखंड राजसरकार ने जो लोग ज़रूरी वस्तुओं की आपूर्ते से जुड़े हुए हैं उन्हें इपास जारी करने के लिए प्रग्याम एप लॉंच किया है तो अब हम इनको रिवाइज करेंगे सबसे पहले है कोविट फर्मा एप इसे लॉंच किया है आंत्रप्रदेश ने नेक्स्ट है आयूस संजीवनी एप इसको लॉंच किया है आयूस मंत्राले ने और आयूस कवच एप इसको लॉंच किया है उत्तरप्रदेश ने इसके बाद है रक्षा सर्व एप रक्षा सर्व एप इसक को लॉंच किया जारखंड राजसरकार ने चले अब आगे बढ़ते हैं next question है किस राजसरकार ने जरूरी वस्तुओं की आपूर्ती के लिए जन आपूर्ती एप लॉंच किया है तो इसका सहीव तर होगा option c उत्राखंड उत्राखंड के राजसरकार ने लोगों को जरूरी व गुविट-19 ट्रैकिंग सिस्टम हाल ही में दिली सरकार ने कोरोना से निपटने के लिए कौन सा मोबाइल एप लॉंच किया है तो अभी हाल ही में दिली सरकार ने लॉंच किया है दिल्ली कोरोना एप तो इसका उत्तर होगा option a इससे पहले भी दिली सरकार ने एक और एप इसका नाम है SS Corona तो Corona संक्रमीज व्यक्तियों के लिए डोर टो डोर सर्वे करने के लिए इसे लाँच किया गया था SS Corona चलिए अगला कोश्चन है Corona वारेज के कारण किस राजे की पुलिश ने Be Safe Tracking App लाँच किया है Be Safe Tracking App इसको लाँच किया है केरल राजे की पुलिश ने सही उत्तर होगा Option C चलिए अब नेक्स कुश्चन है लागडाउन के दोरान प्रवासी मजदूरों की सहायता के लिए एक्जिट एप किस राजे ने लाँच किया है इसका सही उत्तर होगा Option C पस्चिम मंगाल तो पस्चिम मंगाल राजे में जो प्रवासी मजदूर काम करते हैं लागडाउन के दोरान अगर वो वापस जाना चाते हैं तो उनकी मदद के लिए एक्जिट एप लॉंच किया गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं पस्चिम मंगाल की जो कुरोना वारे से सम्मंदिद एप है इसका नाम है COVID-19 West Bengal यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरह से पस्चिम मंगाल राजे ने प्रवासी मजदूरों के लिए एक्जिट एप लॉंच किया है इसी तरह से उत्तर प्रवासी मजदूरों को राहत देने के लिए प्रवासी राहत मित राप लॉंच किया है तो इस एप के मदद से उत्तर प्रवासी राहत मित राजे नागरिक जो अलग-अलग राज्यों में काम करते हैं और इस lockdown के दौरान वो वापस आ रहे हैं, तो उनके स्वास की निग्रानी की जाएगी, और आने वाले दिनों में सरकार के अलगलग योजनों में उनको लाफ दिया जाएगा, खास दर पर उनको रोजगार के औसर प्रदान किये जाएगे. तो प्रवासी रहत मित रैप इसको लाँज किया है उत्तर प्रदेश की सरकार ने. चलिए अगला कोश्चन है, कोरोना वाइरस के दौरान गूगल ने सोसल डिस्टेंसिंग में सहायक किस मोबाइल अप को लाँज किया है? इसका उत्तर होगा आप्सन A, यानि कि सोडर अप. तो गूगल ने सोसल डिस्टेंसिंग को फॉलो करने के लिए सोडर अप को लाँज किया है, यह लोगों को दो मीटर तक की सोसल डिस्टेंसिंग बनाए रखने में सहायता करेगा. तो Soda Rap को लॉंच किया है Google ने नेक्स्ट कॉश्चेन है COVID-19 से निपटने के लिए Odisa राज ने कौन सा मुबाईल एप लॉंच किया है इसका उत्तर होगा option C COVID-19 Odisa तो इसको लॉंच किया है Odisa राज ने बसे Odisa राज ने एक और मुबाईल एप लॉंच किया है ये COVID-19 से सम्मान्धित एक डैसबोर्ड है इसका नाम है Odisa COVID Dashboard चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब हम इनको रिवाइज करेंगे सबसे पहले है जन आपूर्ती एप इसे लॉंच किया है उत्राखंड के सरकार ने दिल्ली कोरोना एप इसको लॉंच किया है दिल्ली सरकार ने नेक्स्ट एप बी सेफ ट्रेकिंग एप बी सेफ ट्रेकिंग इसको लॉंच किया है केरल पूलीश ने exit app इसको launch किया है पस्टिम मंगाल की सरकार ने और प्रवासी रहात मित्र app इसे launch किया है उत्तरप्रदेश की सरकार ने इसके बाद है COVID-19 Odisa इसे Odisa राजे सरकार ने launch किया है और last में है Soda राइप इसे Google ने launch किया है तो friends हमने सभी 25 questions को cover कर लिया है और इनका revision कर लिया है अब इसके बाद यहाँ पर आपके लिए एक special question है और इसके बाद मैं आपसे दो question पोचूँगा जिनका right answer आप सभी को comments में बताना है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको बताना है इन में से कौन सा एक विकल्प सही से सुमेलित नहीं है तो इसमें एक तरफ apps के नाम दिया गया है और दूसरी तरफ वो किन के दोरा launch किया गया है उनके नाम दिया गया है तो आपको बताना है इन में से कौन सा एक option ऐसा है जो correctly match नहीं है तो हम एक एक करके इन पांचों ही options को देख लेते हैं सबसे पहले quarantine app इसे launch किया है IIT Bombay ने ये बिल्कुल correct है next है सहयोग app इसे launch किया है भारती सर्वेक्षन विभाग ने ये भी बिल्कुल correct है COVID Pharma app इसे launch किया है आंद्रप्रदेश ने ये भी सही है next है रक्षा सर्व app इसको launch किया है 36 गड़की सरकार ने ये भी बिल्कुल correct है इसके बाद है Corona Watch app इसे launch किया है करनाटक राजने ना की पंजाब ने पंजाब के मैंने आपको एक एप बताया है वो है कुवा पंजाब तो Corona Watch app इसको पंजाब ने नहीं बलकि करनाटक राजने लॉंच किया है तो यही option यहाँ पर correctly match नहीं था तो सही उत्तर होगा option E अब इसके बाद यहाँ पर आपके लिए दो question है इनका उत्तर आप सभी को नीचे comment section में बताना है पहला question है वास करो एप किस अंस्थान ने लॉंच किया है यहाँ पर आपको चार विकल दिये गए है इसके बाद दूसरा question है Corona Watch app किस राजने लॉंच किया है तो दोनो question का answer आप सभी नीचे comments में लिखकर जरूर बताईएगा तो friends यह था आज का विडियो इसमें हमने आपको Corona बारे से सम्मंदित सभी important apps करा दिये हैं आने वाले exam में अगर आपसे कोई भी question पूछा जाएगा तो आप बड़ी ही आसानी से किसी भी question का right answer कर पाएगे friends अगर आपको यह वीडियो पसंद आ है इसे like जरूर करें और इस वीडियो को share करना बिल्कुल ना भूलें आप जहां भी share कर सकते हैं जरूर share करें बाकी अगर आपका कोई सवाल या सुझाओ है आप नीचे comments में लिख सकते हैं और हाँ अगर आपने हमारे चैनल पर पहली वार विजिट किया है तो YT Study को अभी subscribe करें उसके बाद bell icon को दबाएं ताकि हमारी सभी वीडियो के latest notification आपको सबसे पहले मिले तो friends thanks for watching this video मिलेंगे नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद बंदे मात्र